हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और आज हम लोग बात करने वाले हैं उस Application की जिससे आपको क्या पढ़ना है, traffic rules के बारे में पढ़ना है। जैसा कि आपको पता है, जो NCL HEMM OPERATOR की वैकेंसीज आई हुई हैं, उसके जो उसका सबसे बड़ा सर दर्द है आपके लिए, वो दो चीज़ें हैं। पहला है कौन सा? पहला तो है जो इस बार नया पार्ट जोड़ा गया है। नया पार्ट क्या है? Elementary knowledge of petrol and diesel engine. क्योंकि इस बार नया सिलेबस में ऐड कर दिया गया है तो इसलिए इसकी बहुत ज़्यादा आपको जानकारी नहीं है, तो सबसे ज़्यादा समस्या इस पार्ट की है। और दूसरी समस्या क्या है? traffic rules की, क्योंकि इसके बारे में भी आप जनरली ज़्यादा पढ़ते नहीं हैं। दो चीज़ें हैं जिसके बारे में आप कभी इसके पहले, जैसे साइंस है, जीके है, रीजनिंग है, मैथ है, तो इसके पहले आपने सभी वो चीज़ें पढ़ी होती हैं। लेकिन ये जैसे अगर आप elementary knowledge of petrol and diesel engine हो गया और आप टेक्निकल बैकग्राउंड से बिलोंग नहीं करते हैं तो आपने ये चीज़ें कभी नहीं पढ़ी। और दूसरी क्या है? Traffic rules, emission standard, driving rule, traffic sign, ETC, ये सभी जो चीज़ें सिलेबस में हैं ये आपने कभी नहीं पढ़ी। तो इन दो समस्याओं का सॉल्यूशन जो है वो आपको इस चैनल पर मिलेगा। पहले समस्या की बात करते हैं कि जो elementary knowledge of petrol and diesel engine है, तो उसकी जो है पूरी क्लासेज इस चैनल पर अवेलेबल है। टोटल ग्यारह क्लास है, तो वहां से जाके उन क्लासेस को देख के आप अपना कॉन्सेप्ट थियरी जो है क्लियर कर सकते हैं। दूसरा सॉल्यूशन है कि अब क्वेश्चंस कहाँ से मिलेंगे, प्रैक्टिस कहाँ से करेंगे, तो इसके लिए 500 क्वेश्चन का जो है pdf बनाया गया है स्पेशल जो है इसी टॉपिक के लिए, elementary knowledge of petrol and diesel engine, जिसमें क्या है साढ़े तीन सौ से प्लस प्रश्न क्या है elementary knowledge of petrol and diesel engine से हैं। यानी कि ब्रेकिंग सिस्टम हो गया, क्लच सिस्टम हो गया, सस्पेंशन सिस्टम हो गया, पूरा four stroke two stroke engine हो गया। तो यहाँ से जो है 350 प्रश्न रखे गए हैं। और बाकी जो प्रश्न है वो व्हीकल एक्ट दो उन्नीस सौ अट्ठासी, दो हज़ार उन्नीस, जो NCL और एनटीपीसी से जुड़े प्रश्न पूछे जाते हैं NCL HEMM OPERATOR की परीक्षाओं में, उन प्रश्नों को रखा गया है और कुछ ट्रैफिक से जुड़े प्रश्नों को रखा गया है। तो अगर आप इस pdf को लेना चाहते हैं, देखिए एक ही pdf है, जो लोग पहले ले चुके हैं उनको फिर से नहीं लेना, ये कोई अलग pdf नहीं है, ये 500 प्रश्नों की वही वाली pdf है जो, जो आपने ले चुके हैं। और जो लोग नहीं ले चुके हैं वो इस नंबर पर जो है संपर्क कर सकते हैं, तिरसठ नब्बे पचास पचासी बत्तीस, six three nine zero five zero eight five three two, इस नंबर पर संपर्क करके जो है एक नॉमिनल चार्ज रखा गया है इस pdf का थी तीस रुपए, ठीक है, थर्टी रुपये जो है आपका चार्ज रखा गया है। तो आप इस नंबर पर संपर्क करके पेमेंट ऑप्शन पूछ के पेमेंट कर सकते हैं, या डायरेक्ट लिंक भी आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां से भी इस pdf को जो है परचेज कर सकते हैं। चौरानवे लगभग पेज की pdf है और पूरी pdf जो है टाइप कराई गई है और ये pdf हिंदी में है। एक बात ध्यान रखिएगा, अगर आप इंग्लिश मीडियम के छात्र हैं तो आप इस pdf को ना लें, बहुत ज़्यादा आपकी क्वेरी आ रही है। ये pdf क्या है, हिंदी में है, सिर्फ हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए, ठीक है।
तो सबसे पहला काम आपको ये करना है। तो पहली जो समस्या है आपकी Elementary knowledge की, वो सॉल्व हो जाएगी। कैसे, मैंने आपको बताया, ग्यारह लेक्चर्स आपको वॉच करने हैं और उस लेक्चर को वॉच करने के बाद ही इस pdf को लेना है, क्योंकि अगर आप प्रश्नों को नहीं कर पाएंगे, वीडियो को नहीं देखेंगे, प्रश्नों को नहीं कर पाएंगे, तो कोई मतलब नहीं है आपका जो है तीस रुपये खर्चा करने का। तो सबसे पहले क्लासेस को देखिए, तब उसके बाद इस pdf को आप लीजिए, उसके पहले इस pdf को आप मत लीजिए, ठीक है। तो यहाँ से जो पहली सबसे बड़ी समस्या है वो आपकी जो है सॉल्व हो जाए। ये नंबर मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप यहाँ पे संपर्क कर सकते हैं। अब देखिए जो दूसरी सबसे बड़ी चीज़ है वो है कि ट्रैफिक, क्योंकि इसके बारे में भी पहले कभी नहीं पढ़ा, कहाँ से पढ़ना है, तो इसके लिए है एक Application, ठीक है। जैसा कि मैंने पिछले लेक्चर में आपको बताया था कि मैं आपको एक Application बताऊंगा जिससे क्या करनी है, आपको पढ़ाई करनी है। और ये आप बात मान लीजिए, पिछले परीक्षाओं का जो है पेपर उठा के देख लीजिए, उस पेपर में जो प्रश्न पूछे गए हैं वो भी आपको इस Application में दिख जाएंगे। तो यही Application में जितने प्रश्न हैं वो जो है आपको पढ़ने हैं। अब देखिए Application का नाम क्या है, Application का नाम है आरटीओ हिंदी, ठीक है। देखिए मैं आपको डायरेक्ट जो है, अ, यहाँ पे करता जा रहा हूँ, बगल में जो है आपको दिखता जाएगा, ठीक है। देखिए जब आपको प्ले स्टोर में सर्च करना है आरटीओ हिंदी, जब आप ये सर्च करेंगे तो आपके सामने बगल में आप देखिए कुछ इस तरह का Application लोगो आप ध्यान से देखिएगा, क्योंकि कई इसी लोगो के आपको कई Application मिलेंगे, लेकिन उन सभी में कोई अच्छा कंटेंट नहीं है। आपको क्या करना है, ये वाला Application डाउनलोड करना है। आरटीओ हिंदी टेस्ट पूरा नाम है, ड्राइविंग लाइसेंस एग्जाम, ठीक है। जब आप इसको डाउनलोड करेंगे तो आपके सामने क्या होगा, कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आएगा, ठीक है, जहां पर आपको कौन-कौन से ऑप्शन मिलेंगे। जहां पर आपको सबसे पहले नंबर पर मिलेगा प्रश्न बैंक, ठीक है। पहले नंबर पर आपको कौन सा ऑप्शन मिलेगा, प्रश्न बैंक का ऑप्शन मिलेगा। उसके बाद क्या मिलेगा, अभ्यास का ऑप्शन मिलेगा, ठीक है। ध्यान से इधर बगल में देखते जाइए। पर उसके बाद परीक्षा का ऑप्शन मिलेगा। फिर उसके बाद परीक्षा से पहले, ध्यान से देखिएगा, परीक्षा से पहले अंतिम क्षण के अभ्यास प्रश्न, क्योंकि ध्यान से इसलिए देखना है कि वही चीजें पढ़ना है जो मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, वहीं से प्रश्न पूछता है, ठीक है। आपको जो है पूरा बहुत ज्यादा जो है नहीं पढ़ना है, ठीक है। और इसके बाद आपको समझना है लाइसेंस प्रक्रिया, लाइसेंस प्रक्रिया। और लास्ट में जब आप नीचे आएंगे तो आपको मिलेगा एक ड्राइविंग कानून, ड्राइविंग कानून, ठीक है। तो जो ये पहला टॉपिक है प्रश्न बैंक का, इसमें लगभग 250 से 300 प्रश्न हैं, वो प्रश्न आपको कर लेने हैं। अभ्यास प्रश्न में क्या है कि अभ्यास प्रश्न में एक टेस्ट तरह का आपके सामने पेज खुल के आएगा, तो वहां से आप जो है टेस्ट दे सकते हैं। इसी प्रकार से आप परीक्षा भी दे सकते हैं। 15 क्वेश्चन का आपके सामने एक जो है प्रश्न पत्र आएगा, तो वहां से भी आप देख सकते हैं कि कितनी आपकी जो है तैयारी है। लाइसेंस प्रक्रिया आपको पता होना चाहिए, क्योंकि आपको पता है कि NCL में क्या लगता है, हैवी जो है व्हीकल का लाइसेंस मांगा जाता है, HMV जो है हैवी मोटर व्हीकल का जो लाइसेंस मांगा जाता है। तो कैसे बनता है, क्या प्रक्रिया है, आपको ये तो पता नहीं होगा, आपने डायरेक्ट जो है एजेंट को पैसे दिए होंगे और अपना लाइसेंस जो है बनवा लिया होगा। तो ये लाइसेंस प्रक्रिया आप जरूर पढ़ लीजिएगा HMV से रिलेटेड, कि कितने LMV का कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए HMV का लाइसेंस बनवाने के लिए, कितना जो है उसमें कौन-कौन सा फॉर्म लगता है, किस फॉर्म का उपयोग करके हम लोग HMV बनाते हैं, कितने साल के लिए जो है HMV वैलिड होता है, ठीक है। फिर उसका रिन्यूअल कितने दिन के अंदर कराना रहता है, जैसे अगर एक्सपायर हो जाए तो कितने दिन के अंदर उसका जो है रिन्यूअल कराना रहता है, तो ये सभी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। ड्राइविंग कानून में, ड्राइविंग कानून में देखिए क्या होता है कि जैसे अगर आप कोई ड्राइविंग से जुड़ा कोई अपराध करते हैं तो उसके लिए अलग-अलग सेक्शन होता है, ठीक है। जैसे अगर आप कोई क्रिमिनल जो है क्रिमिनल वाला काम करते हैं तो धारा 302 ये सब आपने मूवी वगैरह में देखा होगा। उसी तरीके से जब आप इस व्हीकल से रिलेटेड कोई अपराध करते हैं, जैसे आप शराब पीकर जो है ड्राइव करते हैं, यानी कि ड्रंक एंड ड्राइव का केस, केस अगर आपके सामने आता है तो उसके लिए भी अलग-अलग क्या लगती है, धाराएं लगती हैं। जैसे सेक्शन 185, ठीक है। तो आपसे पूछेगा कि अगर शराब पीकर गाड़ी चलाएंगे तो किस धारा के अंतर्गत आप किस पर जो है कार्रवाई की जाएगी, ठीक है। जैसे आप स्पीडिंग करते हैं, स्पीडिंग या जैसे रेसिंग करते हैं तो उसके लिए कौन सा सेक्शन है, उसके लिए है सेक्शन एक सौ नवासी। और ये सब कानून तोड़ने के कितने चार्जेस आपको जो है भरने पड़ेंगे, यानी कि फाइन कितना लगेगा। और जो फाइन आपको याद करना है वो 2019 अमेंडमेंट बिल के हिसाब से करना है। 2019 का जो वाहन संशोधन अधिनियम आया था उसके हिसाब से आपको सभी यहाँ पे जुर्माने मिल जाएंगे। बगल में आप स्क्रीन में देखिए कि किस अपराध के करने पर कौन सी धारा लगती है और उसके लिए आपको कितना जो है जुर्माना भरना पड़ेगा। तो यहाँ से इन पांच सेक्शन को ये आरटीओ हिंदी ऐप डाउनलोड कर लेना है, जो मैंने अभी आपको शुरू में बताया। प्रश्न बैंक, अभ्यास, परीक्षा, परीक्षा से पहले अंतिम क्षण के अभ्यास, लाइसेंस प्रक्रिया और ड्राइविंग कानून, इन सभी में जितनी भी चीज़ें हैं सीधा है यार, इसको अलग से कोई पढ़ने की ज़रूरत नहीं है मोबाइल में। इसीलिए मोबाइल का सॉल्यूशन ये है कि लिखना पढ़ना इसमें कुछ नहीं है, बस मोबाइल लिए रहिए जब भी आपके पास खाली एक्स्ट्रा टाइम हो पढ़ने के अलावा। जैसे अब ये है कि आपके पास क्या है, कम समय है, तो आप जो आपको सब्जेक्ट कठिन लगते हैं, जैसे elementary knowledge of petrol and diesel engine हो गया, तो उसके लिए क्लासेज हैं, उसको देखें। pdf ले लीजिए जो मैंने अभी आपको बताया उस नंबर पर संपर्क करके। तो और बाकी जैसे आप खाना खा रहे हैं, चल फिर रहे हैं, ठीक है, कोई मतलब पढ़ने वाला काम नहीं कर रहे हैं, तो उस एक्स्ट्रा टाइम को क्या करें, इस जो एप्लीकेशन में प्रश्न है उसको बार बार पढ़ने का प्रयास करें। तो इस तरीके से आप अपने टाइम को यूटिलाइज करके अब भी अगर तैयारी शुरू करते हैं तो लगभग लगभग एक महीने का समय है, आप सिलेक्शन ले सकते हैं। लेकिन आपको स्मार्टली वर्क करना पड़ेगा और इसीलिए मैंने आपको ये जो है एप्लीकेशन बताया। लिंक भी मैं दे दूंगा इसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो आप वहाँ से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। साथ ही अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो NCL HEMM OPERATOR से जुड़ी हर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।